हेलो फ्रेंट्स मैजिक केर एलेक्रोनिक्स चैनल की तरफ से मैं विनोत के नियाफ सबी का स्वागत करता हूँ आज के वीडियो में हम देखेंगे एक QLED मेरे पास आया हुआ है रिपेरिंग में जो की 43 इंच का है जिसका मॉडल नंबर है QA43Q60TAKXL रिमोट से कोई भी फंक्सन दबाते हैं तो यहाँ पर आप इंडिकेटर लाइट पे कुछ ना कुछ रियक्सन्स देख रहे हैं यह रियक्सन्स नॉर्मल है इसका मतलब यह है कि इसमें प्रोसेसर इस वरकिंग प्रोसेसर पर जाने वाली सभी सप्लाई चेक कर रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पर हम 0.86V के गरी 0.9V सप्लाई ओके है 5V यहाँ पर चेक कर रहे हैं ओके है 3.3V यहाँ पर आप देख सकते हैं ओके है 1.5V RAM सप्लाई ओके है प्रोसेसर में जाने उलए 1.1 Vor 2 क है जिसका मतलब प्रोसेसर में जा रहे हैं सेभी supply क्यूट अब इतना confirm हो जाता है कि इसमें प्रोसेसर में dry salt का problem हो सकता है ये चिताउनी के साथ मैं आपको ये वीडियो बता रहा हूँ क्योंकि इसमें प्रोसेसर अगर जो आप नॉर्मल SMD गन से हीट करते हैं प्रोसेसर को तो ये प्रोसेसर जल्दी से खराब हो जाएगी तो ध्यान रखिए कि आप कभी भी इसमें नॉर्मल SMD गन से हीट ना मारे पावर सप्लाई से मदर बोर्ड को जाने वाली केबल निकालने पर यहां बैक लाइट दिख रही है इसका मतलब बैक लाइट सेक्शन ओके है सेलाइट सेक्शन ओके है कि यह अभी 232 सेकेंड का है पुराइए यह मेरी प्रोफाइल है अच्छा देखो अभी 187 188 सेकेंड से अभी इतनी प्रोफाइल पे हीट हो गया होता है फिल भी में एक्स्ट्रा हीट एक और प्रोफाइल की रखिये कमी जो रह गही हो पुरी हो जाए अच्छा नौ सेकेंड के बाद यह बजर अभी पवांच सेकेंड में बजर बजेगा दो सेकेंड में बजेगा अब देखो अब तर्टी टू पे बजर बजा और थर्टी पोर पे यह डाउन फॉल चालोगा अच्छा उलिंग किया यह पूल लाइट ओन होगी सब्सक्राइब कुछ आपको कोलकत्ता की ट्रेनिंग में मैं 20 फेबरॉरी 2026 को कोलकत्ता आ रहाँ तीन दिन की सेमिनार है आपको दिये गए नंबर पे फोन करना है 9724-584872 या आप एमदाबाद में पात दिन की ट्रेनिंग के लिए भी आ सकते है моментा बाद में पात दिन की ट्रेनिंग है फास्ट ओव डिसमबर को एक डिसमबर को साल ठीक है एक डिसमबर से लेके पात डिसमबर तक है ट्रेनिंग 125 ठीक है आपको यह training मिल जाएगी यहाँ पर एमदाबाद में इसके लिए भी आपको call करने के लिए यह number है 9724-584872 इस पर call करके अपना नाम लिखवा दो उसके बाद मैं बताऊँगा आपको advance payment करके booking कर लेनी है 5 दिन की एमदाबाद की training यह तो फटा फट फूल हो जाएगी because हम 5 से 7 मेंबर लेते हैं अमदाबाद की training में 5 to 7 मेंबर्स only ठीक है तो यह जल्दी फूल हो जाती है अगर जो अमदाबाद में आपको training लेनी है 5 to 7 मेंबर्स की training है तो जल्दी से करना है यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं सभी voltages 1 वोल्ट ओके है 17.3 वोल्ट ओके है 3.4 वोल्ट ओके है 1.8 वोल्ट 12 वोल्ट आउटपुट भी 12 वोल्ट मॉसवेट से भार आ रहे है पांच वोल्ट तरी पॉंट्री वोल्ट सब भी वोल्टेज प्लेज़्ट है 1.5 वोल्ट 1.1 वोल्ट तो यहां पे सबी प्रोसेसर को जाने वाली सबी सपलाई ओके है तो यहां पे आप देख सकते हैं 15.6 वोल्ट जो टीवी चानू प्ली निशा नी है यहाँ पर पैनल में सप्लाई बन चुकी है ओके तो यहाँ सभी सप्लाई लगभग बन रही है तो हम यहाँ पर ही चेक कर लेकर है 0.6 1.8 वोल्ट 8.56 14.3 वोल्ट 15.8 वोल्ट तो सभी सप्लाई यहाँ पर बन रही है तो यहाँ सब्सक्राइब आपने वल्यादे लगे अच्छा बर्फार चलाए क्यों यहले भी जल्दी लख लुग जाएचा ने वाई जाएचा ने ने वाईज अशे वह रेडी थे कि उचाहँ प्रण के शामा चाहँ ने शाला कैसा खतर नाकूआ नी पढ़ेगा ठीक है यह में सी आईसी निकाल के फिर लगाना है रिबॉलिंग भी करने हैं यह सब कुछ आपको कोलकत्ता की ट्रेनिंग में मैं 20 फेबरॉरी 2026 को कोलकत्ता आ रहाँ तीन दिन की सेमिनार है आपको दिये गए नमबर पे फोन करना है 9724-584872 या आप एमदाबाद में पांत दिन की ट्रेनिंग के लिए भी आ सकते हैं एमदाबाद में 5 दिन की ट्रेनिंग है 1st of December को 1 December को इस साल ठीक है 1 December से लेके 5 December तक है ट्रेनिंग 1 to 5 ठीक है आपको ये ट्रेनिंग मिल जाएगी यहाँ पर एमदाबाद में इसके लिए भी आपको call करने के लिए नंबर है 9724584872 इसके call करके अपना नाम लिखवा दो अबढ़ाद मेंबर लेता है अमदाबाद की ट्रेनिंग में 527 मेंबर्स ओनली ठीक है तो यह जल्दी फूल हो जाती है अगर जो अमदाबाद में आपको ट्रेनिंग लेनी है 527 मेंबर्स की ट्रेनिंग है तो जल्दी से करना है इन दिन की सेमिनार 20 22 February 2026 को पॉलकता में है ट्रेनिंग बुकिन्ग है मों खरके आपको सेट बुक कर लेनी है फटा फट ये शीट बुक हो जाएगी 15 बुक हो चुकी है आप सिर्द से भारा शीट बची है तो इस नंबर पर फ़ोन करके फटा फट अपकशनी की ट्रेनिंग फटा फट फूल हो रही है विकॉस फोन आ झाल झाल